Hello everyone, welcome to Scoreshala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 History का chapter forest society and colonialism. और जो टॉपिक आज हम कवर करने जा रहे हैं वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अभी तक हम ये देख चुके हैं कि सर फॉरेस्ट सोसाइटी के ऊपर फॉरेस्ट्री का क्या इंपैक्ट पड़ा था। आज हम देखने जा रहे हैं new traders, new employment and new services. तो सर जो फॉरेस्ट्री थी, साइंटिफिक फॉरेस्ट्री थी, साथ ही साथ जो रेगुलेशन आए थे, कई सारे जो रेगुलेट करने के लिए लॉज आए थे, एक्ट्स आए थे ना, उन्होंने कई सारे लोगों को क्या बना दिया था, एक नया ट्रेडर बना दिया था। कई सारे New Employment के रास्ते उन लोगों के सामने खोले थे और साथ ही साथ कई सारी नई सर्विसेज जो थी ना वो उस समय शुरू की गई थी। While people lost out in many ways after the forest department took control of the forest. जब हम बात करते हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की, तो सब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट क्या करता है, पूरे लैंड का, पूरे फॉरेस्ट का कंट्रोल अपने हाथों में लेता है और साथ ही साथ जो लोग वहां पे रह रहे होते हैं उन्हें वो वहां से निकाल देता है। Some people benefited from the new opportunities that had open up in a trade. हम देखते हैं कि सर ऐसा नहीं है कि सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का जो ये एक्शन था, जो फॉरेस्ट लॉस का ये जो एक्शन था, वो सबके लिए रॉन्ग ही था। तो सर ऐसा नहीं था, क्योंकि हम ये भी देखते हैं कि सही कई सारे ऐसे भी लोग थे जो इस पूरे प्रोसेस से क्या हुए हैं, बेनिफिटेड हुए हैं, कई सारी उनके सामने नई अपॉर्चुनिटीज आई है। Many communities left their traditional occupation and started trading in forest products. जब हम बात करते हैं कम्युनिटीज की, इंडिया के अंदर जो फॉरेस्ट है ना वो पहले किनके हाथों में थे, कम्युनिटीज के हाथों में थे। तो इन कम्युनिटीज ने अब क्या किया, अपने ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन को तो छोड़ दिया, पर इसी के साथ साथ अब उन्होंने फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स के लिए ट्रेडिंग शुरू कर दी। तो ट्रेडिंग में जैसे ही वो लोग आते हैं तो उन्हें एक नया ऑक्यूपेशन मिलता है, एक न्यू अपॉर्चुनिटी उनके सामने आती है। This happened not only India but across the world. ये जो प्रोसेस है ना, ये ऐसा नहीं कि इंडिया में ही हुआ है, हर जगह पे सेम ऐसा ही प्रोसेस रहा है। जब कम्युनिटीज को फॉरेस्ट से निकाला जाता है तो कम्युनिटीज क्या करती है ना, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स की ट्रेडिंग शुरू कर देती है, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा इससे बेनिफिट, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट इससे अर्न कर सके। For example, with the growing demand for rubber in the mid nineteen century. हम बात करने जा रहे हैं एक एग्जाम्पल की। इस एग्जाम्पल में हम देखते हैं एक रबर का एग्जाम्पल। तो सर हम ये, हमें ये पता था कि सर मिड नाइनटीन सेंचुरी के अंदर है ना, रबर की जो डिमांड है ना वो बढ़ने लग जाती है। The Munduruku peoples of the Brazilian Amazon who lived in the villages of high ground and cultivated manioc, manioc began to collect latex from wild rubber trees for supplying to traders. हम ये देखते हैं जब रबर की डिमांड बढ़ती है ना, तो अफ्रीका के, ब्राजील के कई सारे ऐसे फॉरेस्ट होते हैं जहाँ के लोग अब क्या करना शुरू कर देते हैं, कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं लेटेक्स को, ताकि सर वाइल्ड रबर जो ट्रीज हैं उनसे ज्यादा से ज्यादा लेटेक्स निकाला जा सके। और सर ज्यादा से ज्यादा जब हमें लेटेक्स मिलेगा तो लेटेक्स की जो सप्लाई है वो किन्हें की जाएगी, ट्रेडर्स को की जाएगी। और जो ट्रेडर्स है वो क्या करेंगे, उसका ट्रेड करेंगे। जब ट्रेड होगा तब इन लोगों को क्या मिलेगा, उसके लिए उनको मुनाफा मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर बेनिफिट करने के लिए, प्रॉफिट करने के लिए वो लोग क्या कर रहे थे, वो लेटेक्स को कलेक्ट कर रहे थे, किससे, वाइल्ड रबर ट्रीज से। फिर हम आगे देखते हैं।
Gradually they descended to live in trading post and became completely dependent on traders. जब हम बात करते हैं उनके डिसेंडेंट्स की तो ये देखा गया कि सर जो अब पहले जो ट्रेडर्स थे ना, अब ट्रेडर्स के ऊपर लोग डिपेंड हुआ करते थे, पर धीरे धीरे अब जो खुद लोग हैं ना वो धीरे धीरे बहुत ही ज्यादा ट्रेडिंग एक्टिविटीज में पार्ट लेने लग गए और साथ ही साथ खुद को भी ट्रेडर ही समझने लग गए थे और बहुत ही ज्यादा ट्रेडर्स पे डिपेंड भी वो लोग हो चुके थे। In India the trade in forest product was not new. जब हम बात करते हैं इंडिया की तो सर इंडिया के अंदर जो ये फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का जो ट्रेड था ना वो कुछ नया नहीं था। From the medieval period onwards we have records of Adivasi communities trading elephant and other goods like the heads, horns, silk cocoons, bamboo species, fibers, grasses, gums and the resins through nomadic communities like the Banjaras. जब हम बात करते हैं इंडिया की, मिडिवल पीरियड से ही ये सिस्टम चल रहा था, मिडिवल पीरियड से ही फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को सेल किया जा रहा था। जैसे कि सर एलिफेंट्स हुए, हाइड्स हुए, होर्न्स हुए, सिल्क ककून्स हुए, ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स थे, ऐसे कई सारे फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स थे जिन्हें है ना सेल किया जाता था। और सर ये जो सेलिंग कम्युनिटीज बनती थी जिन्हें हम नोमैडिक कम्युनिटीज कहा करते थे ना, उनमें से एक थी सर बंजारास। तो सर बंजारास क्या किया करते थे, इन्हें ओवरऑल इस ट्रेड के पार्ट हुआ करते थे। With the coming of the British however trade was completely regulated by the government. जब हम बात करते हैं ब्रिटिश की, क्योंकि हम चैप्टर ही पढ़ रहे हैं कॉलोनियलिज्म, तो हमें है ना ब्रिटिश एक्सपर्ट हमेशा देखना होगा। कॉलोनाइजर्स का जो है ना एक फॉर्मूला था, एक उनका ऑफिशियल्स का जो तरीका था ना, उसे हमेशा देखना होगा। तो ऐसे में जैसे ही ब्रिटिश इंडिया में आते हैं, जो ये ट्रेड है ना, उस पूरे ट्रेड को वो लोग रेगुलेट कर देते हैं। तो ऐसे में गवर्नमेंट के हाथों में क्या आ जाता है, इस पूरे ट्रेड का कंट्रोल आ जाता है। फिर हम देखते हैं the British government gave many large European trading firms the sole right to trade in the forest products of particular areas. तो सर ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या चाहती थी, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न करवाना चाहती थी किन्हें सर, यूरोपियंस को, यूरोपियन ट्रेडर्स को। तो ऐसे में वो क्या करती है, कई सारी यूरोपियन ट्रेडिंग फर्म्स को सोल राइट दे देती है, मतलब मोनोपोली दे देती है एक पर्टिकुलर एरिया में एक पर्टिकुलर फॉरेस्ट प्रोडक्ट के लिए, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा उस फॉरेस्ट प्रोडक्ट से क्या कर सके, प्रॉफिट अर्न कर सके और साथ ही साथ जो ओवरऑल ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको भी टैक्स मिल सके। Grazing and hunting by local peoples were restricted. तो ऐसे में जो रिजर्व लैंड था, जो रिजर्व फॉरेस्ट था ना, उसके अंदर ग्रेजिंग, कैटल्स की ग्रेजिंग, साथ ही साथ जो हंटिंग थी ना, वो बैन कर दी गई, उसे रोक दिया गया। किसके लिए सर, सिर्फ और सिर्फ लोकल पीपल के लिए, कि सर जो लोकल पीपल है, जो वहां के रहने वाले लोग हैं, वो क्या नहीं कर सकते, ग्रेजिंग नहीं करवा सकते, साथ ही साथ हंटिंग नहीं कर सकते। क्यों ऐसा क्यों था? क्योंकि सर जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे, जो ब्रिटिशर्स थे ना, वो चाहते थे कि सारा का सारा कंट्रोल हमारे हाथ में हो, ज्यादा से ज्यादा हमें ही प्रॉफिट हो। हम बात करते हैं in the process many pastoralist and the nomadic communities like the Korwa Korwa Karacha and the Yerukula of the Madras Presidency lost their livelihood. जब हम बात करते हैं कुछ कम्युनिटीज की, जैसे कि कोरावा की, कराचा की, तो हम ये देखते हैं कि इन कम्युनिटीज ने अपना जो लिवलीहुड था, जो अपना जीवन का उपार्जन का जो साधन था ना, वो अब खो दिया था। क्योंकि सर अब हमारे सामने एक ऐसी प्रॉब्लम दिख रही थी कि उनके पास एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का कोई तरीका ही नहीं था, क्योंकि जो लैंड था, जिस लैंड से उन्हें एम्प्लॉयमेंट मिलता था, जिस लैंड से उन्हें लिवलीहुड मिलता था, अब उसमें जाना उनके लिए रिस्ट्रिक्ट हो चुका था, मतलब अब वो उसमें नहीं जा सकते थे। फिर हम आगे देखते हैं, some of them began to be called criminal tribes. तो सर ऐसे में कई सारी ऐसी ट्राइब्स थी जिनको अब क्या बोला जाने लग गया था, क्रिमिनल ट्राइब्स बोले जाना लग गए थे। And were forced to work instead of factories, mines and plantation under government supervision. अब लोग जो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट ने क्या किया कि उन लोगों को क्रिमिनल ट्राइब बता दिया और इन लोगों के जितने भी राइट्स थे उन्हें छीन लिया, और साथ ही साथ गवर्नमेंट ने उन लोगों को फोर्स किया कि सर वो लोग कहाँ काम करें, वो लोग फैक्ट्रीज में काम करें, माइंस में काम करें, प्लांटेशन फील्ड्स में काम करें और गवर्नमेंट की सुपरविजन के अंदर वो लोग काम करें, ताकि गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों के ऊपर कंट्रोल रख सके और साथ ही साथ उनके लिवलीहुड को भी वो लोग कंट्रोल कर सके। New opportunities of work did not always mean improved wellbeing for the people. जो ये न्यू अपॉर्चुनिटीज लोगों के सामने आ रही थी ना, तो जरूरी नहीं था उसने लोगों के जीवन स्तर में उनकी वेलबींग में इंप्रूव किया, क्योंकि हम ये देख रहे थे कि सर ज्यादा से ज्यादा जो ब्रिटिशर्स थे ना क्या चाहते थे कि सर जो प्रॉफिट हो वो सिर्फ हमें ही हो, हम ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि सर जो इंडियंस है ना वो है ना हमसे प्रॉफिट लेना शुरू कर दे। ऐसे में in Assam both man and women from forest communities like the Santhals and Oraons from the Jharkhand and the Gonds from Chhattisgarh were recruited to work in tea plantation. तो हमने ये देखा कि सर जो हंटर्स थे, जो गैदरर्स थे, जो कलेक्टर्स थे ना, उन लोगों को फॉरेस्ट के अंदर से जाने से रोका गया और साथ ही साथ उन कम्युनिटीज को जैसे कि संथाल्स हो गए, गोंड्स हो गए, इन कम्युनिटीज को टी प्लांटेशन के लिए लेके जाया टी प्लांटेशन के लिए लेके जाया जाने लगा। ज्यादा से ज्यादा उनको फोर्स किया जा रहा था कि सर आप कहाँ काम करिए, आप माइंस में काम करिए, इन प्लांटेशन फील्ड में काम करिए। अब हम देखते हैं their wages were low and condition of work were very bad. जब हम बात करते हैं उनकी वेजेस की, तो सर जो वेजेस हुआ करती थी वो बहुत ही ज़्यादा लो हुआ करती थी, साथ ही साथ जो उनकी वर्किंग कंडीशन थी ना वो भी बहुत ही ज़्यादा खराब थी। They could not return easily to their home villages from where they had been recruited, और उन लोगों को अपने घर जाने की भी इजाज़त नहीं थी। हिस्ट्री के अंदर बच्चों हम देखेंगे एक इमिग्रेशन एक्ट, एक ऐसा एक्ट देखेंगे जिसके अंदर हमें ये समझने को मिलेगा कि सर जो ये प्लांटेशन फील्ड होती थी ना, प्लांटेशन फील्ड से अगर किसी भी प्लांटों को निकलना होता था, अपने विलेज जाना होता था, तो सर ये जो प्रोसेस है वो इजी नहीं हुआ करता था। क्यों नहीं हुआ करता था? क्योंकि सर उन्हें है ना परमिशन लेनी होती थी अपने ऑफिशियल्स की। जब हमने बात करी थी नेशनलिज्म इन इंडिया, एक है ना चैप्टर है हिस्ट्री के अंदर, उस चैप्टर के अंदर हमने हमने इसे बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। हमने समझा है कि सर आखिर एक इमिग्रेशन इनलैंड जो एक्ट था ना, आखिर उसने कैसे इन लोगों की जो लाइफ थी ना वो चेंज करके रख दी थी। तो बच्चों आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं Scoreshala के यूट्यूब चैनल को। Thank you.